Hello everyone, welcome back to my channel and wish you happy new year. यहाँ पे जो मैंने लुक क्रिएट किया है वो है विंटर GLOWY MAKEUP LOOK। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट आई से स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि फॉल आउट होंगे तो बेस ख़राब हो जाएगा, इसलिए तो फर्स्ट मैंने यहाँ पे कंसील कंसीलर लिया है एन वाई बे का और दोनों आईज़ को अपने कंसील किया है। एंड नेक्स्ट मैंने वेट एंड वाइल्ड की आई शेडो पैलेट ली है एंड उसे ट्रांजिशन शेड लिया है। अपने क्रीज पे मैंने उसे बिल्ड किया है। और आप जब भी आई शेडो लगाते हो आपको अच्छा खासा टाइम देना होता है। यहाँ पे फिर मैंने आई शेडो ब्रश को सेटिंग स्प्रे से भिगाया है थोड़ा सा, क्योंकि कोई कोई आई शेडो पैलेट उतनी पिगमेंटेड नहीं होती है, तो ये ट्रिक है, आप भी यूज़ कर सकते हो। मैंने रिमेंबर मी की पैलेट से पर्पल आई शेडो ली थी। नेक्स्ट मैंने एन वाई बे का काजल लिया एंड उससे मैंने अपने आइज़ पर एक लाइन ड्रॉ करा है आईलाइनर की तरह एंड अगेन मैं उसे स्मज आउट कर रही हूँ ब्रश से। आप ऐसे भी कर सकते हो। फिर मैंने थोड़ा सा ब्लैक आई शेडो लिया है इस पैलेट से जो आप मेरे हैंड में देख रहे हो, रिमेंबर मी की पैलेट है। इससे मैंने उससे ब्लैक, क्योंकि मुझे ब्लैक स्मोकी आई चाहिए थी तो मैंने उसमें से ब्लैक आई शेडो लिया है। फिर मैंने नेक्स्ट आईब्रो अपनी फिल आउट की है। नेक्स्ट मैंने मॉइस्चराइज़र के लिए निविया की सॉफ्ट क्रीम मॉइस्चराइज़र ली है एंड ये भी बहुत अच्छा है। एंड विंटर्स में तो मैं भर भर का मॉइस्चराइज़र लगाती हूँ, तो आप भी लगाया करो यहाँ पे, क्योंकि मुझे बेस बहुत ग्लोई ग्लोई सा रखना है। नेक्स्ट मैंने फिर प्राइमर लिया है ब्लू हेवन का प्राइमर एंड इससे और भी ज़्यादा स्मूथ हो जाता है आपका बेस। सो, यहाँ पर मैंने फाउंडेशन के लिए लैक्मे की फाउंडेशन ली है एंड उससे मैंने अपने सारे फेस पर ब्लेंड कर लिया है। आपको अच्छी तरह से ब्लेंड करनी है बेस को। अगेन मैंने एन वाई बी की कंसीलर ली है अपने आईज़ को कंसील करने के लिए। इससे और ज़्यादा ही कुछ बहुत ही अच्छा हाईलाइट होता है आपका आईज़, दोनों में बहुत डिफरेंस है। फिर मैंने नेक्स्ट दूसरे आईज़ को भी कंसील किया करा है। एंड नेक्स्ट मैंने पर्पल की कॉम्पैक्ट पाउडर ली है, उनसे अपने सारे बेस को सेट करा है। बहुत ही अच्छा वाला कॉम्पैक्ट पाउडर है, मैं बहुत बार यूज़ भी करा है इसे। इससे मैं अपने सारे बेस को सेट कर लूँगी। नेक्स्ट मैंने कॉन्टोर के लिए ये कॉन्टोर ब्रश लिया है, न्यू ब्रश मैंने बाई करी है, बहुत ही जल्दी आपको इसकी रिव्यू देखने को मिलेगी। एंड नेक्स्ट मैंने अपनी नोज़ को कंसील करा है। नेक्स्ट मैंने ब्लश के लिए वेट एंड वाइल्ड के पैलेट से ही ब्लश पिक करा है।
उससे मैंने अपनी चिक बोन एरिया पे एंड नोज़ पर सारे जगह मैंने ब्लश करा है। नेक्स्ट अगेन मैंने ब्लू हेवन की सेटिंग स्प्रे ली है एंड उससे मैंने अपने बेस को सेट करा है। बहुत ही अच्छा वाला सेटिंग स्प्रे है, आप भी यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छा बेस को सेट करता है। सो, अगेन मैंने अपने इनर आई कॉर्नर को हाईलाइट करा है, ब्रोबोन को हाईलाइट करा है। एंड नेक्स्ट मैंने मेबलिन का मस्करा लिया है। मस्करा के लिए बहुत ही अच्छा वाला मस्करा है, मैंने बहुत बार यूज़ भी करा है इसे। एंड अपने अपर लेसेस को एंड लोअर लेसेस को मैंने इसे कोट करा है। आप अगर ये लगा लेते हो आपको फॉल्सिस लगाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट मैंने मेबलिन की मास्टर कॉम हाइलाइटर ली है in the shade rose gold. इससे अपने चीक बोन एरिया, नोज़ को हाईलाइट करा है मैंने। एंड अगेन लिपस्टिक के लिए मैंने एन वाई बे की बुलेट लिपस्टिक ली है in the shade baby Pearson. बहुत ही अच्छा वाला न्यूड शेड है।
So guys this is my final look और I hope आपको ये वाला लुक पसंद आया होगा। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और मेरे इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हो। You guys in my next video, till then take care, bye.